लेकिन उन्होंने स्त्री का सम्मान नहीं किया। माता सीता का अपहरण किया। सीता का अपहरण।
ये बात तो बिल्कुल सही है कि रावण ने सीता मैया का अपहरण किया, लेकिन क्या ये बात सच है कि उन्होंने स्त्री सम्मान नहीं किया, इसी वजह से रावण को जलाया जाता है? तो यहाँ पर दोस्तों स्त्री सम्मान मेन वजह नहीं थी, मेन वजह थी रावण का अहंकार। जी हाँ दोस्तों, अहंकार की वजह से रावण को जलाया जाता है। अगर वो अहंकार ना करके सीता मैया को पहले ही प्रभु श्री राम को वापस कर देता तो रावण को कभी नहीं जलाया जाता। और सीता मैया को किडनैप करने की असली वजह भी रावण का अहंकार ही था। और यहाँ पर रावण ने सीता मैया के अपहरण के अलावा और कुछ ऐसा काम नहीं किया था जिससे स्त्री सम्मान को ठेस पहुंचे। तो दोस्तों यहाँ पर दशहरे की स्टोरी को भी स्त्री सम्मान से जोड़ा जा रहा है Taarak mehta ka Ooltah chashmah में। बाकी दोस्तों क्या आपको लगता है कि जो रावण को जलाया जा रहा है वो एक्चुअली में स्त्री सम्मान से जोड़ा जाना चाहिए या एक्चुअल में जोड़ा जाना सही है? आपको क्या लगता है दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और वीडियो पसंद है दोस्तों लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।